हाय एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे and welcome to my new vlog. Morning के पौने छः बजे का टाइम हो रहा था और सैटरडे का vlog है, आज का ही vlog है। तो आज पंद्रह बीस मिनट में थोड़ा सा आराम से उठी थी, लेट उठी थी और उसके बाद भी आकर के पाँच सात मिनट बैठ गई थी। अदरवाइज़ इतना टाइम होता नहीं है। वो डिपेंड करता है कि मॉर्निंग में मेरे को बेटू को टिफ़िन में क्या पैक करके देना है, तो उसके अकॉर्डिंग थोड़ा सा अपने लिए टाइम मिल जाए तो मिल जाए, अदरवाइज़ सीधा उठते ही किचन में भागना होता है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने सुस्ता लिया था और उठने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था, बॉडी लेज़ी लेज़ी सी फील हो रही थी। तो मैंने कहा चलो एक ग्लास जो है ठंडा ठंडा पानी पीते हैं। ठंडा नहीं था, नॉर्मल रूम टेम्परेचर वाला था। समर्स हो या विंटर्स हो, मैं ये रूम टेम्परेचर वाला ही पीती हूँ। बहुत रेयरली होता है विंटर्स में भी मैं थोड़ा सा गुनगुना कर लूँ, क्योंकि मेरे को बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ें ना सूट नहीं करती हैं। तो विंटर में कर लेती हूँ जब अगर ठंड बहुत ज़्यादा होती है तो, बट विंटर हो या समर हो, मैं रूम टेम्परेचर का वाटर ही ज़्यादा प्रेफर करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने बैठ करके आराम से थोड़ा सा पानी वानी पी लिया था और अब थोड़ा सा काम पे लगने का टाइम आ गया था, क्योंकि ये सब करते करते ना छः बज गए थे मेरे को। फिर मैं आ गई थी किचन में। अब बेटू के लिए ना आज मेरे को हल्का फुल्का ही टिफ़िन बनाना था। एक तो सैटरडे था आज और थोड़ा सैटरडे को ना जल्दी छुट्टी हो जाती है। सेकंड सैटरडे जो होता है वो बेटू का ऑफ होता है और जो बाकी के सैटरडेज़ होते हैं उसमें फ्रूट ब्रेक नहीं होता, उसका जस्ट लंच ब्रेक होता है और उसके बाद फिर ओवर हो जाता है। तो बेटू भी आज जल्दी आने वाली थी, तो आज फिर मैंने पराठे बनाने के लिए सोचा था। बेटू को दाल के पराठे बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, बेटू को भी पसंद आते हैं, मनीष को भी पसंद आते हैं। तो मैंने रात को दाल राइस बनाए थे, तो थोड़ी सी एक्स्ट्रा दाल बना लेती हूँ मैं। जब भी दाल दाल राइस बनाती हूँ तो थोड़ी सी दाल मैं एक्स्ट्रा ऑलवेज़ बनाती हूँ, क्योंकि नेक्स्ट डे मॉर्निंग में दाल के पराठे सबको बहुत पसंद आते हैं। तो फिर अनियंस वगैरह मैंने यहाँ पे चॉप कर लिए थे। दाल के पराठे में अगर अनियंस वगैरह, कोरिएंडर लीव्स, मतलब जो ये सारी चीज़ें होती हैं ना जो थोड़ा सा टेस्ट को इन्हांस करती हैं, तो वो चीज़ें आप ऐड करोगे ना तो एकदम टेस्ट जो है ना वो इन्हांस हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने बारीक बारीक से अनियंस जो थे वो चॉप कर लिए थे। आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो जो आपको अच्छा लगता हो। जैसे किसी किसी को ना अनियंस वगैरह थोड़े कम पसंद होते हैं, उनमें से एक मनीष भी है और बाकी हम दोनों, मैं और बेटू, हमको अनियंस ज़्यादा पसंद है। जैसे आलू का पराठा होता है या मिस्सी रोटी होती है लाइक दाल वाली, तो इसमें थोड़े से हमको अनियंस का फ्लेवर ज़्यादा अच्छा लगता है। तो मैं थोड़े से मीडियम से डालती हूँ कि हमारे लिए भी अच्छे लगे और उनके लिए भी अच्छे लगे। तो एक बोल में मैंने फिर आटे आटा लगाने के लिए निकाल लिया था और उसी के अंदर ये अनियंस जो मैंने चॉप करे थे उनको ऐड कर लिया था। इस टाइम पे आप और भी मसाले वगैरह इसमें ऐड कर सकते हो, बाकी बहुत ज़्यादा नीड होती नहीं है क्योंकि ऑलरेडी दाल के अंदर ना काफ़ी सारी चीज़ें डली हुई होती हैं, तो सब चीज़ों का फ्लेवर उसमें होता ही है। तो बस मैंने थोड़ा सा इसमें सॉल्ट ऐड करा था और कुछ भी ऐड नहीं करा था, क्योंकि दाल जब बनाई थी उसमें हींग भी डाली हुई थी मैंने, जिंजर गार्लिक भी डाला हुआ था, तो उसका ऑलरेडी फ्लेवर था। तो और चीज़ें फिर मैंने इसमें नहीं डाली थी। थोड़ा सा सॉल्ट इस टाइम ऐड करा था, बाकी थोड़ा सा जो सॉल्ट है वो मैं पराठों को जो बीच में लेयर करके बनाते हैं ना, उस टाइम पे ऐड करूँगी। फिर यहाँ पे मैंने आटा लगा दिया था और थोड़ा सा पाँच सात मिनट आटा लगा करके रख दो ना तो आटे को सेट होने के लिए रेस्ट मिल जाता है। और क्या जस्ट मैंने आटा निकाला और मैंने क्या करा उसमें जग रात को, ये जो पानी वाला जग था ना, ये सारी चीज़ें रात को मैंने वॉश वगैरह करके सोई थी ताकि मॉर्निंग में उठूँ ना तो ये मेरे को ड्राई मिले चीज़ें, क्योंकि चीज़ें क्लीन और हाइजीन तभी रहती हैं जब वो ड्राई होती हैं। तो मैंने सीधा जग भरा, जैसे कि मॉर्निंग का मेरा रूटीन होता है, जग भरा और दाल का आटा दाल से गूंदना था, उसकी जगह मैंने पहले पानी ऐड कर दिया। जब थोड़ा सा डाल दिया था पानी तो याद आया कि यार दाल पड़ी हुई थी, थोड़ी इसमें दाल फिर मैंने बाद में ऐड करी। अदरवाइज़ जो दाल का पराठा होता है ना, वो प्रॉपर दाल में ही लगाया जाता है। अगर दाल कम रह जाए देन आप वाटर का यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ दाल अगर है तो पूरा आटा जो होता है वो दाल से ही लगाना होता है। तो आटे को लगा करके मैं सेट होने के लिए रख के आ गई थी और अब फिर मेरे को बेटू को उठाना था। इस टाइम पे सवा छः और छः बीस के आसपास का टाइम हो गया था। तो फिर थोड़ा सा उसको भी स्लो स्लो सी मॉर्निंग में स्पीड होती है बेटू की, तो उसको प्यार व्यार करके मैंने उठाया। वो अपना फ्रेशन अप वगैरह होगी तब तक फिर मैं उसका फ्रूट वगैरह जो कट करना होता है, यहाँ खाने के लिए जो भी चाहिए होता है वो सारी प्रिपरेशन मैं कर लेती हूँ। मोस्टली बेटू आजकल लंच में जो है वो ये मैंगो ही लेकर के जा रही है, क्योंकि मस्क मेलन और वाटर मेलन ना मैं खुद भी प्रेफर नहीं करती हूँ टिफ़िन में, क्योंकि काफ़ी देर तक वो बंद रहता है ना, गर्म गर्मी में भी रहता है तो वो ना ख़राब सा होने लगता है, ऐसा मुझे लगता है। तो मैं थोड़ा सा कम उसको देती हूँ और थोड़ी सी स्मेल सी ना आने लगती है मस्क मेलन में, तो वो खाती भी नहीं है और थोड़ा टेस्ट चेंज हो जाता है। मतलब ये गर्म ना अच्छे नहीं लगते हैं, क्योंकि टिफ़िन के बीच में हीट सी होती है तो वो गर्म सा हो जाता है। तो फिर आजकल मैंगो ही ज़्यादा लेकर के जा रही है। और जब तक मैं बेटू को उठा करके आई थी तो पाँच सात मिनट आटे को भी रेस्ट मिल गया था। अब आटा रेडी था एकदम बढ़िया टेस्टी पराठे बनाने के लिए। तो वहाँ पे मैंने फ्रूट बेटू का टिफ़िन में पैक करके दे दिया था। वैसे तो आज ना उसका लंच ब्रेक, ये फ्रूट ब्रेक होना नहीं था, अभी मैंने बताया था, बट आज पराठे बना रही थी, कुछ भी मतलब एक हैवी कुछ नहीं बनाया था मैंने, तो इसलिए साथ में थोड़ा सा मैंने फ्रूट ऐड कर दिया था। और कई बार होता है ना कि पराठे ना थोड़े से कई बार सॉगी हो जाते हैं या फिर उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता, जिस टाइम पे पराठे बनते हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं, बाकी ठंडे होने के बाद ना कई बार टेस्ट पसंद आता भी है, कई बार नहीं भी आता। तो मैंने मैंगो रख दिया था कि एटलीस्ट मैंगो ज़रूर खाएगी, और वैसे भी अगर खाएगी भी तो खाना खाने के बाद कुछ मीठा मिल जाता है तो अच्छा ही लगता है। और मैंगो बेटू को वैसे भी बहुत पसंद है तो खा के ही आएगी। तो छोटू सा मैंने एकदम बिल्कुल छोटे से साइज़ का, पूरी के साइज़ का पराठा बनाया था। इसने बोला था और ख़ुद से बोल करके जाती है ना चीज़ें तो मोस्टली खा कर आती है, रेयरली होता है थोड़ा बचा देती है अगर क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा हो जाए तो, अदरवाइज़ खा कर ही आती है। उसके बाद फिर बेटू के बेटू को मैंने रेडी वेडी करके स्कूल भेज दिया था, मनीष गए हुए थे छोड़ने के लिए और कोकोनट रखा हुआ था। मॉर्निंग में मैंने निकाल के बाहर रख दिया था जब तक ये कुकिंग वगैरह मैंने करी, पराठे वराठे बने, किचन वगैरह से रिलेटेड जो भी काम हुआ, तब तक थोड़ा नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया था। अभी आजकल ना गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है एकदम से, मतलब अभी तो अप्रैल चल रहा है, मई में पता नहीं क्या हाल होने वाला है। तो नॉर्मल सा हो गया था और थोड़ा सा ठंडा ठंडा होता है ना कोकोनट तो ज़्यादा अच्छा भी लगता है। तो कोकोनट वाटर मैंने थोड़ा सा पी लिया था क्योंकि पानी मैंने पहले पिया हुआ था ना, तो थोड़ा थोड़ा ही करके मेरे से पिया जा रहा था, थोड़ा पी करके आ गई थी, फिर यहाँ पे मैंने रख दिया था। इतने बेटू को छोड़ करके मनीष आ गए थे। बस का ना कुछ पता नहीं चलता, कई बार जल्दी भी आ जाती है और कई बार थोड़ा वेट भी करना पड़ जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग फिर मनीष के लिए मैं टी बनाती हूँ कि अगर वो जल्दी आ जाते हैं तो फिर टी जल्दी बन जाती है, अदरवाइज़ आठ बज जाती है उनके लिए फिर टी बनाते हुए मुझे। तो बस यहाँ पे फिर मैंने गर्मा गर्म टी बनने के लिए रख दी थी और न्यू न्यू चीज़ों में कुकिंग करने में ना आजकल मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है और अच्छी लगती हैं देखने में, और जब मन हैप्पी होता है ना तो सारे काम करने में हम इंजॉय करते हैं, बोर से फील नहीं होते। तो इस पैन में मैंने मतलब नीडेड नहीं थी ये मेरे को, क्योंकि मेरे पास एक बड़ी भी थी और छोटे वाले जो मैं जिनमें पहले बनाती थी मेरा बहुत बढ़िया से काम चल रहा था, बट स्टिल मैंने ये ले लिए, मेरे को अच्छी लग गई थी। और पहले मेरे को टी बनाना भी उतना ज़्यादा पसंद नहीं था, आजकल मेरे को टी बनाना भी बहुत पसंद आ रहा है। तो I think यही होता है कि हम अपनी पसंद की चीज़ें अपने घर में ऐड करते हैं ना, तो उस चीज़ों में हम ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं और हम इंजॉय करते हैं उस काम को, बोरियत नहीं लगती हमको। उसके बाद फिर टी वी पी करके ब्रेकफास्ट वगैरह हो करके मतलब मेनली वही सारा किचन वगैरह मैंने वाइंड अप कर लिया था। फ्रूट्स भी मैंने अपने खा लिए थे मॉर्निंग के। उसके बाद सब चले जाते हैं तो फिर मेरा क्लीनिंग का काम स्टार्ट हो जाता है। तो फिर आज सैटरडे है और आज सब लोग आने वाले हैं, तो आज मेरे को बेडशीट्स वगैरह सारी चेंज करनी थी और थोड़ी सी डीप क्लीनिंग वगैरह करनी थी, तो न्यू बेडशीट मैं लेकर के आ गई थी। काफ़ी टाइम से ये रखी हुई थी बेडशीट, तो मैंने कहा चलो आज ये वाली बिछाते हैं। जब भी कोई आता है ना थोड़ी सी न्यू बेडशीट बिछा दो ना उनके लिए, हालांकि न्यू ही होएंगी, मैं कोई पुरानी भी बिछाऊंगी तो मतलब जो मैंने ऑलरेडी एक दो बार यूज़ करी हुई है तो वो उनके लिए न्यू होगी, बट एक सेटिस्फेक्शन होती है ना कि हाँ कोई आ रहा है तो हम न्यू एकदम अभी उसको अनपैक करके बिछाते हैं ना, तो उसी से बहुत हैप्पी वाइब्स ही आती हैं। तो जब भी कोई आता है ना, अगर मेरे पास कोई न्यू बेडशीट रखी होगी तो मैं वही निकाल करके लाती हूँ। लास्ट टाइम मेरी कज़न आई थी तो मैंने ये वाली बिछा दी थी और अभी सब आ रहे हैं तो मैंने वो वाली निकाल दिया। अब ये लास्ट ही थी और कोई अब स्टॉक में है भी नहीं। इस घर में आने के बाद जितने भी मेरे पास बेडशीट्स वगैरह का स्टॉक रखा हुआ था वो सब मैंने इस धीरे धीरे करके बिछा दिया है। तो ये लास्ट ही रखी हुई थी और काफ़ी अच्छा सा कलर था, सूदिंग सा कलर था इसका, समर फ्रेंडली कलर। इस टाइम पे जो गर्मी वाला टाइम आता है ना उस टाइम पे ये वाले कलर्स बहुत अच्छे लगते हैं, एकदम रिलैक्सिंग सी गर्मी सी उतर जाती है देख करके। तो ये वाली बेडशीट मैंने बिछा दी थी। आजकल ना मैं बेडशीट को पहले इस साइड से सेट करती हूँ, then मैं उस साइड से करती हूँ। ये वाला पैटर्न ना मेरे को ज़्यादा ईजी लगा है। पहले मैं क्या करती थी, उस साइड से दबाती थी, मतलब अंदर को टक इन करती थी और इस साइड से बाद में करती थी। बट अभी पहले मैं इस साइड से करती हूँ, फिर मैं उस साइड से करती हूँ ना तो इससे थोड़ा सा मुझे लगता है ईजी हो जाता है, क्योंकि वो वाला जो हेड वाला हमारा साइड होता है ना, वहाँ पे मैट्रेस के साथ ना थोड़ी ऊँची सपोर्ट है। मतलब आप पीछे का जो हेड देख रहे हो, वो बेड के साथ ज़्यादा उसको सपोर्ट मिली हुई है। और फ्रंट साइड से मतलब फुट साइड से इतनी सपोर्ट नहीं होती है तो बेडशीट वहाँ से निकल जाती थी। तो अब मैं क्या करती हूँ, इस साइड को ना काफ़ी अंदर तक, नीचे तक फोल्ड करती हूँ तो वो वैसे नहीं निकलती और उधर से ऐसे हम हाथ से दबा करके भी डाल देते हैं ना, पूरा ऐसे मैट्रेस उठा करके नीचे दबाने की नीड नहीं होती। तो वो मैं अब इस तरह से बिछाती हूँ तो मतलब ईजी लगता है अब ये वाला पैटर्न मेरे को। उसके बाद फिर कुशन्स वगैरह मेरे को सेट करने थे और ये वाले बेडशीट का जो पिल्लो साइज़ था ना मतलब पिलो कवर्स जो थे वो इतने बिग साइज़ के थे कि जो मेरे पहले वाले ये जो पिलोज़ हैं उसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा गिरे गिरे लटके लटके से दिख रहे थे। और अभी आगे जा कर के मैं इनको भी चेंज करूँगी, काफ़ी पतले से हो गए हैं ये, बट फ़िलहाल अभी तो इन्हीं पे मेरे को कवर चढ़ाना था और ये वाले मैंने कुशन कवर उसमें ऐड कर दिए थे। आ, कैसे लग रहे हैं कमेंट करके बताना, मुझे तो ठीक ही लग रहे थे और बहुत ज़्यादा कलेक्शन है नहीं अभी मेरे पास कुशन कवर्स की, तो मैं इधर इधर उधर यही सब चीज़ों को घुमाती रहती हूँ। कभी रेड वाले इस वाले रूम में लगा देती हूँ, कभी ब्लू वाले उधर, और इस तरह से मतलब मिक्स एंड मैच करके ही हम चीज़ों को करते हैं ना, क्योंकि ये वाली चीज़ें हम डेली बेसिस पे या फिर फ्रिक्वेंटली नहीं लेते और लेनी भी नहीं चाहिए, वो इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी नहीं है और हमारा घर भी एकदम क्लटर्ड हो जाएगा, इतनी ज़्यादा स्टोरेज नहीं होती है स्मॉल हाउसेज़ में, तो बहुत ज़्यादा ओवर चीज़ें हमको लेने की ज़रूरत नहीं होती है। चीज़ों को ऐसे उलट पुलट करके आपके घर में एक न्यू लुक ऐड हो जाता है। तो वही आज मैंने करा था, वो वाले जो रेड वाले कुशन्स मैं सेकंड वाले बेडरूम में बिछाती थी, वो वाले मैंने अपने वाले बेडरूम में लगा दिए थे और मैच भी कर रहे थे, क्योंकि बेडशीट के अंदर थोड़ा सा रेडिश सी टोन थी, मतलब रेड कलर के फ्लावर्स का टचअप कुछ था, तो ये मैंने कहा मैच हो जाएंगे। जो पहले वाले ब्लू थे ना वो मैच नहीं कर रहे थे क्योंकि वो डार्क ब्लू थे और ये स्काई ब्लू वाली थी। उसके बाद फिर ये सारे शो पीसेस मेरे को क्लीन करने थे, क्योंकि आज सब आने वाले हैं, तो आज तो सारी चीज़ें डीप क्लीन करनी ही करनी है, क्योंकि सेटिस्फेक्शन ही तभी होगी जब तक सारी चीज़ों को एकदम हटा हटा करके क्लीन फ्रेश सा फील नहीं होगा। तो सारे शो पीसेस को मैंने हटा करके क्लीन कर लिया था। मतलब इजीली हो जाती हैं चीज़ें, क्योंकि मैं रेगुलर करती रहती हूँ तो वो मेंटेन रहती हैं। बट वही अगर मैं इनको पंद्रह दिन में बीस दिन में एक बार क्लीन करूँगी ना, तो वो टाइम टेकिंग प्रोसेस होगा, फिर इतना ईजी नहीं होगा कि कोई आए तो मैं पूरा घर फैलाऊँ और पूरा घर फिर से सेट करूँ। बट इस टाइम पे जब भी कोई आता है मैं सारे शो पीसेस और जो भी रूटीन का काम होता है वो तो होता ही होता है, उसके अलावा भी मैं काफ़ी सारी चीज़ें और फैला लेती हूँ, बट मैं मेंटेन कर पाती हूँ, मतलब निपटा पाती हूँ अपने सारे कामों को, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग नहीं होता। साथ के साथ हल्के हल्के हाथ से बस कपड़ा घुमाते जाओ, सारा क्लीन होता चला जाता है। और ये मेरा डीआईवाई जो स्प्रे था इसी से ही मैंने सारा क्लीन कर दिया था। हल्की फुल्की डस्ट रहती है, डस्ट आप अगर थोड़ी देर के बाद भी आकर के देखोगे ना, स्पेशली डार्क फर्नीचर पे, ब्लैक पे या थोड़े से जो डार्क से कलर होते हैं, तो उनके ऊपर तो आप दो घंटे के बाद भी, स्पेशली तो ब्लैक पे एक घंटे के बाद भी आप देखोगे तो उसमें डस्ट आ जाएगी। मैं अपने फ्रिज को देखती हूँ और जो चिमनी वाला एरिया है ना, मैं एक दो घंटे के बाद भी आकर के देखती हूँ ना तो उस पर मुझे हल्के हल्के ग्रे ग्रे पार्टिकल से डस्ट के गिरे हुए दिखते हैं, मतलब ब्राउन ब्राउन से। तो ये जो डार्क कलर्स होते हैं ना, ये डस्ट को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं और बस वो डस्ट डस्ट को अट्रैक्ट करेंगे और हम डस्ट को क्लीन करेंगे, ये चलता रहता है। इसके बाद फिर सारी एलईडी यूनिट को भी मैंने डीप क्लीन कर दिया। स्प्रे से ना सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से क्लीन हो गई थी, सारी माइका वगैरह भी जो भी हल्के फुल्के उसके ऊपर यूज़ करने से जैसे स्टेन वगैरह आ जाते हैं। बेटू यहाँ पे आर्ट एंड क्राफ्ट करती है तो वो हल्के फुल्के स्टिक करती रहती है ना चीज़ें, तो उसके फिंगर्स पे जो वो ग्लू ग्लू सी होती है हल्की फुल्की, उसके भी जैसे जो स्टेन्स वगैरह होते हैं उसको भी इसने बहुत अच्छे से क्लीन कर दिया था। मतलब सारा काम वो कर लिया था जो हम कॉलिन से भी करते हैं। तो इसको मैं अपने कुकटॉप को क्लीन करने के लिए भी करती हूँ, वो मैं vlog में भी आप सबके साथ शेयर करती हूँ। और जहाँ जहाँ कॉलिन का यूज़ होता है ना उस वहाँ पे भी ये सब जगह चल जाता है। मिरर्स वगैरह भी मैंने, मिरर्स तो मैंने इससे क्लीन करके नहीं देखे अभी, बट हाँ ये ग्लास वगैरह मैंने इससे क्लीन करे थे, हो गए थे, किचन के भी करे थे। और अभी मैं यहाँ पे भी सारे ग्लास वगैरह क्लीन करके गई थी, जैसे टेबल वगैरह का ग्लास, तो अच्छे से क्लीन कर दिया था इसने। उसके बाद फिर आ गई थी मैं अपना लिविंग रूम में। आज गेस्ट आ रहे हैं तो मेरे को ये कवर्स वगैरह हटाने हैं। स्पेशली ना कवर्स मैं इसलिए डालती हूँ क्योंकि बेटू है, बेटू चीज़ों को मतलब उस पर कलर वलर नहीं करती है। स्टार्टिंग से ही आपने देखा होगा, कभी भी उसने वॉल्स वगैरह पे कुछ भी टच नहीं करा। इनफैक्ट वो वॉलपेपर्स को भी हाथ नहीं लगाती, जैसे बच्चे चीज़ों को ऐसे टच करते रहते हैं ना, तो मैंने उसको जब एक बार प्यार से समझाया था ना तो वो ऐसा नहीं करती है। बट बेटू की ना कई बार फ्रेंड्स वगैरह आ जाती हैं तो फिर थोड़ा सा मैनेज करना मुश्किल हो जाता है। और छोटे छोटे बच्चे हैं, उनको मतलब इतना नहीं समझ में आता, हो जाता है उनसे। तो इसलिए मैं ना अभी आजकल ये डाल लेती हूँ कवर, एक प्रोटेक्शन का काम करता है। अदरवाइज़ अगर डायरेक्टली अगर कुछ टच हो जाए सोफ़े पे तो फिर लाइट कलर का है तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी, फिर इसको ड्राई क्लीन कराना पड़ेगा। और वैसे भी अभी सब इतना सारा एक साथ सारी चीज़ें चल रही हैं, उसमें अभी ये छोटी छोटी और चीज़ें ख़राब होएंगी ना तो उसको ठीक कराना ना बहुत डिफ़िकल्ट सा आ जाता है। अभी इसका ग्लास टूटा हुआ है, इसको भी ठीक कराना हम कब से सोच रहे हैं कराते हैं कराते हैं, बट हर संडे कुछ ना कुछ न्यू चलता रहता है, आता रहता है। तो देखते हैं इसका नंबर कब आता है। और थोड़ा ख़राब सा लगता है ना, नई चीज़ों में डेंट सा आ जाता है तो नई चीज़ के लुक पे ध्यान ना जाते हुए ना उस डेंट पे ध्यान जाता है और मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। और ये बेटू की मॉर्निंग की नोटबुक्स वगैरह रखी हुई हैं क्योंकि जो भी आज पीरियड्स वगैरह उसके नहीं लगने थे तो वो सारे मैंने निकाल दिए थे। और बस फिर सोफ़ा वगैरह सारा सेट कर दिया था मैंने ब्रश की हेल्प से झाड़ करके। ये ब्रश काफ़ी अच्छा है और काफ़ी सॉफ्ट ब्रिसल्स हैं, फैब्रिक को आपके कोई भी हार्म नहीं करता ये। और उसके बाद फिर मेरे को ये वाला शो पीस भी क्लीन करना था। ऊपर की साइड काफ़ी डस्ट डस्ट सी दिख रही थी मेरे को। जैसे लाइट वगैरह हम ऑन करते हैं तो हल्की सी भी डस्ट होती है तो वो येलो लाइट जब फोकस लाइट उसके ऊपर जलाते हैं तो डस्ट दिखती है।
बट आज मैंने पहले सोफ़ा क्लीन कर दिया था, मुझे ध्यान ही नहीं रहा कि अगर शो पीस क्लीन करनी है तो मेरे को पहले ये क्लीन करना चाहिए था। ऑलवेज़ जो ऊपर वाली चीज़ें होती हैं ना, उनको पहले क्लीन करना चाहिए, नहीं तो फिर नीचे ही आती है डस्ट। तो ऊपर वाले शो पीसेस को से मैंने स्टार्ट करा सारी सामान वगैरह को हटा करके क्लीन करना। और बस वही डी आई वाई स्प्रे जो था मेरा, उसी से मैंने फटाफट से क्लीन कर लिया था चीज़ों को हटा हटा करके। और ये भी रेगुलर मेरी क्लीनिंग में होता रहता है, तो ये भी बहुत मतलब टाइम तो लगता है अगर आप चीज़ों को हटा रहे हो, क्योंकि vlog की स्पीड बहुत थोड़ी सी फास्ट होती है नॉर्मल स्पीड से, ये नॉर्मल स्पीड हमारी नहीं होती है, तो देखने में बहुत इजी लगता है, बट आप हैंड्स का यूज़ करते हो ना, ऊपर करते हो नीचे करते हो तो पेन होता है। बट हाँ, अगर आप रेगुलर इनको नहीं करोगे तो फिर जिस दिन करोगे ना उस दिन हालत ख़राब हो जाएगी फिर। तो बेटर है कि साथ के साथ हो जाती हैं ना, तो चीज़ें बहुत मेंटेन रहती हैं ऑलवेज़। हमारा घर जो है वो वेलकमिंग सा रहता है, नहीं तो डस्टी डस्टी सा घर देख करके ना एकदम अच्छा नहीं लगता। तो सारा सारी शेल्फ्स वगैरह मैंने इसके शो पीसेस वगैरह सारे हटा करके क्लीन कर दिया था। और उसके बाद ये रात के बनाना रखे हुए थे तो मैंने यहीं पे ला करके रख दिए थे, क्योंकि किचन भी रात को मैंने डीप क्लीन करी थी, तो वहाँ से जब सामान वगैरह हटाया था तो मैंने यहाँ ला करके रख दिए थे। और वैसे भी ना इसको मैं आजकल में ना फ्रूट्स वगैरह रखती नहीं हूँ, क्योंकि वो फ्रूट फ्लाइज़ जो होती हैं ना वो आने लगती हैं और फिर पूरी किचन में फ्रूट फ्लाइज़ फैलने लगती हैं। वैसे भी मैंने वहाँ पे वो आर्टिफिशियल प्लांट्स वगैरह रखे हुए हैं ना, तो फिर सारी उसके ऊपर बैठने लग जाती हैं, तो इसलिए पहले मैंने फ्रूट बास्केट रखी हुई थी किचन में, बट अभी मैंने हटा दी है जब से थोड़ा सा वेदर चेंज हुआ था, समर स्टार्ट हुई थी, तो फिर इसीलिए बनाना जो थे ना मैंने किचन से हटा करके रात को यहाँ पे रख दिए थे, क्योंकि फिर वही है ना ग्रीनरी थी वहाँ पे और फ्रूट भी था, तो फिर वो आने थे और ज़्यादा बढ़ जाते। और बस फिर यहाँ पे ये वाला एरिया भी मेरा अच्छे से क्लीन हो गया था, सेंटर टेबल को भी मैंने अच्छे से क्लीन कर दिया था। और ये प्लेसमेंट मैंने मंगवाया था ना, इसका उस टाइम कलर इतना ज़्यादा अच्छा था, बहुत सुंदर लगता था, बट इसका कलर जो था वो चेंज हो गया, मतलब गोल्डन से वो जो ब्लैक ब्लैक सा नहीं हो जाता वैसा हो गया है, बट ठीक है, ठीक लगता है। और बस उसी के साथ आज का vlog मैं यहीं पे एंड करती हूँ। आई होप आपको ये vlog अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये vlog अच्छा लगे तो उसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलेंगे एक न्यू वीडियो में, till then take care friends, bye bye.